ओम नमाशिवाय पॉस्ट मार्ष क्रिष्ण पक्ष सुक्रवार सप्तिमी तिथी पूरे दिन लगी रहेगी चंद्रमा पूर्वा फालगुनी नक्षत्र में सुबह सवादस बजे तक चलते रहेंगे तद पस्चाथ उत्तरा फालगुनी नक्षत्र में प्रवेश कर जिसके नक्षत्र स्वामी सूर्य देव हैं आज के जन्मे जातक सुंदर लोगप्रिये विद्या से धन लाप करने वाले धनी और सस्त्र विद्या में निपुड होते हैं ऐसे जातक आत्म प्रशंसा करने वाले आसावादी, हसमुख, राजसी सौक रखने वाले, स्वाभि वाले भी होते हैं यदिसायोगी लगन रहा सूर्य और बुद्ध की इस्तिती अनकूल रही तो पूर्ण सफल होंगे चंद्रमा दिन में चार बजे तक सिंग रासी में ही चलते रहेंगे तक पस्चात कन्या रासी में प्रवेश कर जाएंगे और अगले धाई दिनों तक कन्य रासी में ही चलते रहेंगे जिसके रासी स्वामी बुद्ध देव हैं आज के चंद्रमा पर दोपहर चार बजे के बाद मंगल की सब्तंद्रिष्टी कायम रहेगी और नक्षत्र सूर्य का होगा जिससे प्रवलात लिश्वास बना रहेगा रचनात्म प्रयास सार्थक हों बिभागी सहियोग और अधिकारियों की सकारात्म प्रणा बनी रहेगी मगर सनी की दसंद्रिष्टी और केतु की नमम द्रिष्टी के कारण कभी-कभी मन में उदासी पन और मानसिक दबाव भी संबव है सूर्य का नक्षत्र होने से सभाव में उगरता और उतावलापन प देना चाहिए अन्यथा बापसी में कई तरीके कियर्चने संभावित हैं आज का राहुकाल सुबह साड़े दस बज़े से बारा बज़े तक चलता रहेगा इस दवरान नवीन कारियोजनाओं की रूप रेखा शुर्यात या कोई नया अनुबंध नहीं करना चाहिए अन्य जलते रहेंगे मन में अच्छे विचारों के सालसा अफना का रात्म भावना भी वनी रहेगी मन को किसी एक विशे पर एकाग्र करने में दिक्कत होगी पारिवारिक सुख संतुष्टी में कमी महसूस करेंगे मा के स्वास्त के प्रती चिंता बनी रहेगी नये काम रुक-र करोंगे और संतुष्टी और उत्साह की कमी का संकेत भी निलता है नविन का रियोजनाव के लिए आज का दिन उचित नहीं होगा हाला कि ब्यावसाइक गत्विधियां चलती रहेंगी और कारेशेद पर भावित नहीं होगा आठिक प्वक्ष मजबूत रहेगा संतान अनकुलता मिलेगी अध्यान अध्यापन में सही योग बना रहेगा और प्रतियोगी भावना विक्सित होगी ब्रिस्त राशी वाले जात्कों के बौधिक छमता और सारीरी कुर्जया में विकास होगा रचनातमा क्रियासीलता बनी रहेगी बुद्धी चातूरे से अपने ब्यावसाइक गत्विधियों में सफल रहेंगे और आठिक लाव मन मुताविक मिलता जाएगा अधूरे और रुके हुए कारे संपन्न होंगे मगर स्वात संबन्धी जटिलताएं बह सकती हैं और पैसे की कमी महसूस होगी संतान संबन्धी अनुकूलता और सिक्षा प्रत्योगता में सफलता संभावित है पारिवारी कुद्धेशों की पूर्ती होगी और खुष्णुमा माहौल बना रहेगा नीजी निवेश और वयवाइक मामलों के लिए आज का दिन अनुकूल रहेगा और अपने खर्क्षों को नियंतित करने की कोशिश करनी चाहिए मित्वन डासी वाले जात्कों की सकारादमक कारी वर्जा बनी रहेगी और रचनादमक प्रयास सार्थक होंगे मगर माता के स्वास की चिंता और आर्थिक लेंदेन के मामलों में ठोस और महत्पूर निर्णा सोच समझ कर सावधानी से लेने चाहिए हाला कि ब्यावसाई की योजनाओं के कई अवसर सामने आएंगे नई कारियों जिनाओं के लिए भागीदारी लावदायक रहेगी शिक्षा प्रत योगिता में सफलता हासील होगी बच्चों से सम्मंधित सुखत समाचार मिल सकता है सासन सत्ता वाधिकारियों का सहयोग बना रहेगा आपके आध्यात में कुर्जा अस्तर में ब्रिद्धी होगी नीजी निवेश और वयवाहिक मामलों के लिए समय अनकूल रहेगा मगर स्वास सम्मंधि आवसक सावधानिया रखनी चाहिए करक राशी वाले जादक शारीरिक और मानसी कस्तर पर प्रभावित हो सकते हैं ब्यावसाइक लेंदेन में भी सावधानी रखें और नीजी सम्मंधों के प्रति सावधानी अप्रचित है हाला कि कारेच्षित के प्रति विस्तार और विकास का संकेत मिलता है संबंधित मामलों में आ रही अर्चने खत्म होंगी काम की अधिक्ता के साथ साथ सूर्जा अस्तर भी बड़ा रहेगा रचनातनों कुरिया सार्थक होंगे आर्थिक लाव बना रहेगा सिंचा प्रत्योगता में सफलता मिलेगी मगर संतान पक्ष से चिंता संभावित है नीजी निवेश के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा मगर स्वास्त के साथ ही साथ अपने कारेशेट से सम्मंधित सावधानी बनाए रखें और वाहन सावधानी से चलाएं सिंच राशी वाले जात्कों को धन समंधि मामदों में सहयोग मिलेगा और आर्थिक लाग के नए उसर क्राप्त होंगे उत्साह और कारी छम्ता में प्रिद्धी होगी अधूरे या रुके हुए सरकारी काम काज पूरे होंगे नई कार्योजनाओं के प्रतियापकी सक्रिय सोच जारी रहेगी मित्रों से सहयोग वा आर्थिक लाग बना रहेगा मगर बात-बात पर गुस्सा आना अनावस्यक, उतावलापन और वारी में उग्रता भी संभावित है बच्चों और फारिवारिक मामले में सुख और संतुष्टी मिलती रहेगी मिध्यार्थों के लिए आज का दिन मेहनत वाला होगा साथ ही अनावस्यक बाद विवादी इत्यादी का संक्यत भी मिलता है सावधानी अपेक्षित है और किसी समारोह में सामिल होने का मोका मिलेगा कन्यारासिवाले जाता कुर्जावान महसूस करेंगे और सकरियता बनी रहेगी आर्थिक लावमन मुताविक मिलता रहेगा ब्यावसाइक योजनाओं में साज्यदारी लाव सफलता दिलाएगी मित्रों और सहयोगियों से भी लाव संभव है कारे छेदर में अस्थाहित विकास होगा बड़े निवेस के लिए आज का दिन अनकूल है सिक्षा प्रतियोगता में महनक करनी पड़ेगी वयवायक मामलों के लिए साम का समय अनकूल रहेगा नीजी सम्मन प्रगाड होंगे और स्वास सम्मन द्यावसक सावधानी बनाए रखे मगर आर्थिक निवेस और व्यापारिक लेन देन में सावधानी अपेक्चित है तुला रासी वाले जातकों के आर्थिक मामलों में ब्याय की इस्थिति अंचाही यात्रा और अपने घर ग्रियस्ति पर खर्च की इस्थिति बनी रहेगी और यादा कदा मन में नकारात्मक विचारों का उतार चड़ाव संभावित है मगर सासन सर्था वाधिकारियों का सहीयोग बना रहेगा आठिक लाव मेहनत के अनुसार मिलता जाएगा मगर ब्यावसाय की योजनाओं में आचाना की वाल या रुकावट की संभावना भी बनती है पर इस्थितियों के अनुसार माहौल को सुलजाने की कोशिस करनी चाहिए संतान वा शिक्षा प्रत्योगिता में अनुकूलता बनी रहेगी और नीजी निवेश के लिए आज का दिन अनुकूल रहेगा ब्रिश्चिक राशी वाले जात्मों की आय संबंधी मामलों में ब्रिध्धी होगी और कारे छेत्र के उत्फान की प्रवृत्टी बनी रहेगी अपने आप में उर्जावान महसूस करेंगे और याध्यात में प्रेरणा का योगदान मिलेगा पारिवारिक दायत की पूर्टी होगी, खान पान और जीवन अस्तर में सुधार और घर परिवार के विकास पर ध्यान ना करसित होगा ध्यावसाई की योजनाओं की निरंतरता बनी रहेगी, आर्थिक लाव सामाने रहेगा अध्यान अध्यापन में सहयोग मिलता रहेगा, संतान संबंधी बहु प्रतिक्षित कारे पूरे होंगे वाणी की सौम्मेता बनाए रखें, अन्यथा आर्थिक नुक्सान संभावित है, पर इस्थितियों के अमसार सामज्य से बनाना आवस्यक होगा धनुरासी वाले जात्कों के कारे छेत्र को सुचारू ढंग से चलाने की प्रवृत्ति बनी रहेगी, वह नई कारी वजनाओं के बिस्तार में सहयोग मिलेगा, मगर कुछ कामों में रुकावट और सास्थ के प्रतिचिंता का संकेत मिलता है, थोड़ा संघर्स महसूस कर सक मगर ब्यावसाय की वजनाओं की जटिलता आप अपने पुद्धी कोसल और महनत के बल पर सुचाने में सफल रहेंगे, साजेदारी सफल रहेंगी, भावनात्मकू तेजना कायम रहेंगी, फिर भी प्रतिकूल महोल को अपने अनुसार करते जाएंगे, सहयोगियों से अपनिश्वास में गिद्धियोंगी, कारेच्षेद्र की जिम्मेदारियां पूरी होंगी, आर्थिक लाव सामाने रहेंगा, नई योजनाओं में निवेश, मगर साजेदारी के कामों में रुकावट संभव हैं, हलाकि संबंदित मामलों में उचित दिशा निर्वेश मि घर ग्रियस्ती में अनावर्सक वाद्विवाद और भ्रहम के इस्तिती भी पैदा हो सकती है, अनकूल माहौल और सामन्यस बना कर रहना चाहिए, वयवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा, विद्ध्यार्थियों को मेहनत करनी पड़ेगी और वाहन सावधा कुम्बरासि के जात्मों के लिए आठिक उन्नती का दौर जारी है, नई कार्योजनाय लावदाई होंगी, सासर सप्ताव और लिकारियों का सहजोग मिलता रहेगा, मगर कुछ कामों में रुकावट हो सकती है, ड्यावसाइक विवाद और उल्धने संभावित हैं, अनाव किरे और सावधानी से चलाएं, विद्ध्याथियों को अध्यान अध्यापन में सफवता मिलेगी, प्रयास जारी रखें, और परिस्कितियों के अनुसार धैर और सहियम बना कर रखें, मीन जाशी माले जात्मों के लिए आज का दीन अन्कूल रहेगा, कार योजनाव में चल रही रुकावटें दूर होंगी और सरकारी काम काज पूरे होंगे, आर्थिक लाग के लिए सहयोग बना हुआ है, नेजी निवेश के लिए आज का दीन अन्कूल रहेगा, पारिवारिक सदस्यों की सलाह पर अमल करें, लाग मिलेगा, साजेदारी के मामले आज के प्रयास जारी रखें, संतान सम्मंदी चिंता में कमी आएगी और वयवाहिक प्रयास फलिभूत होंगे, साथ ही स्वासमंदी सावधानी बनाए रखें और वहां सावधानी से चलाएं, आज के लिए वस इतना ही, कल फिर मिलेंगे, ओम नमाशिवाये